One UI 5.0 के बाद बहुत सारे फीचर्स हमें इसके अंदर देखने को मिलता है और आज मैं कुछ ऑर्डिनरी फीचर्स के बारे में बात करूंगा जो कि डेली बेसिस में आपका जरूरत पड़ेगा। Samsung Galaxy Device अगर आप यूज कर रहे हो उसके अंदर आपको ज़रूरत पड़ेगा, लेकिन फिर भी आप उसको अनदेखा करते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद शायद आपको रेगुलर बेसिस में काम आ जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल में पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल बटन को जरूर प्रेस करना। अगर रात भर हम इस फ़ोन का चार्जिंग लगा के रख देते हैं, क्या पता आपको ऐसा लगता है कि फ़ोन फटने का चांस रहता है, बट यहाँ पर ऐसा सीन नहीं है। इसके अंदर कुछ एक सेटिंग्स है जो कि आपको बैटरी का प्रोटेक्शन आप कर सकते हो। पहले आपको बैटरी एंड डिवाइस केयर में जाना है और यहाँ पर बैटरी के अंदर क्लिक करना है और सबसे नीचे यहाँ पर जाना है मोर बैटरी सेटिंग्स में। यहाँ पर प्रोटेक्ट बैटरी फीचर्स को, ये वाला फीचर्स को इनेबल कर देना। आपका फ़ोन जो है 85% चार्ज होने के बाद ऑटोमेटिक उसी स्टेज पे रहेगा जब तक मॉर्निंग ना हो, जब तक आपको आउट ना करो। तो ये अगर आप यानी कि इनेबल कर रखे हो तो आपका फ़ोन जो है अगर कंटिन्यू आप चार्जिंग में लगा रखे, गलती से आप सो भी गए, आपके फ़ोन को कोई दिक्कत नहीं आएगा। Same to same device care के अंदर हमें एक्स्ट्रा मेमोरी देखने को मिल जाता है, मतलब हमें कुछ एक्स्ट्रा वर्चुअल रैम इसके अंदर यूज करने के लिए देखने को मिल जाता है। और ये फ़ोन जो वेरिएंट जो है छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी वेरिएंट है और इसके अंदर मैंने सिक्स जी बी और एक्सटेंड किया हूँ। सिंपल आपको डिवाइस केयर में जाना है, सिंपल आपके अंदर device battery and device care के अंदर जाना है और यहाँ पर नीचे देखना है मेमोरी ऑप्शन है, इसको टैप करिए और इसके बाद इसके अंदर आपको एक सेकंड रैम प्लस के ऑप्शन आएगा तो इसके ऊपर टैप करिए। यहाँ पर देखो एनेबल कर रखा हूँ, यहाँ पर कुछ ऐसे दो जी बी, चार जी बी, छः जी बी, सिक्स जी बी के ऊपर मैं टिक करके एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट कर लिया था। तो आपको सिंपल अगर सिक्स जी बी यूज़ करना है एक्स्ट्रा, यानी कि छः जी बी रैम के अलावा अलग से छः जी बी वर्चुअल रैम वगैरह यूज होगा, तो यहाँ पर इनेबल करके रीस्टार्ट मारोगे तो फ़ोन के अंदर ये एक्टिव हो जाएगा। फ़ोन के सेटिंग्स के अंदर एसेसिबिलिटी आएगा, एसेसिबिलिटी के अंदर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन आएगा इंटरेक्शन एंड डिटेक्टरी ऑप्शन आएगा। इसके अंदर answer and ending call features आपको है, इसको आप टैप करिए। यहाँ पर चार टाइप का फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलता है। एक तो आपको read colour name and around, तो इसको टैप करिए और आपका जिनका फ़ोन आएगा, अगर आप फ़ोन डायरेक्ट स्क्रीन नहीं देख पा रहे हो कौन आ रहा है किधर है, ऑटोमेटिक वो चिल्लाने लगेगा, <laughs> मतलब read and colour name allowed. तो आपके जो सामने से जो कॉल आएगा उनका नाम ऑटोमेटिक ये रीड करके आपको साउंड क्लियर सुनाई देगा। आंसर ऑटोमेटिकली इसके ऊपर टैप कर सकते हो। और सिंपल आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया है ऑटो सेटअप करके, आप दो सेकंड में, पाँच सेकंड में, दस सेकंड में एक कस्टम टाइम भी आप सेट कर सकते हो, कितने टाइम में आपको फ़ोन जो है ऑटो आंसर हो जाएगा। और इस बिहाफ पे काफ़ी बढ़िया होता है, ये आप मैनेज कर सकते हो, ये काफ़ी ठीक है। आंसर ऑटोमेटिक आपको बार बार यानी कि उसका बटन यानी कि स्वाइप ऑफ करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। Press volume up to answer call, अगर आप यहाँ इस फीचर्स को इनेबल करते हो, ये वाला फीचर्स को, press volume up to answer call, volume off button को अगर क्लिक करते हो तो इसके आंसर हो जाता है। ये काफ़ी अच्छा रहता है। अगर सिंपल आपको यहाँ पर टैप करते हो लास्ट वाला, press side key to end call, ठीक है ना। और ये राइट साइड वाला जो पावर बटन वाला पावर बटन वाला जो की है, अगर इसको आप क्लिक करते हो तो इसका जो कॉल जो है एंड हो जाता है। फिर हम सेटिंग्स के अंदर जाएंगे और इसके अंदर आपको एडवांस फीचर्स एक ऑप्शन आता है, उसके अंदर जाना है और इसके अंदर आपको मोशन एंड जेस्चर के अंदर जाएंगे। सबसे लास्ट वाला फीचर्स से ऊपर थोड़ा सा फिंगरप्रिंट सेंसर जेस्चर एनेबल हो सकता है। यहाँ पर साइड में जो फिंगरप्रिंट सेंसर ये दे रखा है, इसके थ्रू आप मैनेज कर सकते हो। इसको मैंने एनेबल करके रखा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। और फिंगरप्रिंट सेंसर को थोड़ा सा इसके थ्रू मैं अगर मैनेज करूँ तो मेरा ऊपर का इस सेंसर के थ्रू यहाँ पे आप देख सकते हो नोटिफिकेशन पैनल वगैरह सब कुछ शो हो रहा है। ये टच फिंगर के साथ ये सब मैनेज हो जाता है, आप ट्राई भी कर सकते हो। कैप्चर लेने के लिए इसके अंदर काफ़ी प्रॉब्लम है, जो कि आपको पता है Samsung Galaxy Device के अंदर अगर स्क्रीनशॉट लेना है और सब कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। यहाँ पर जैसे ये volume button, volume down button और पावर बटन, पावर की को एक साथ हम प्रेस करते थे तो इसके अंदर स्क्रीनशॉट हो जाता था। बट Samsung डिवाइस पे ऐसा नहीं है, आप अपने हाथ को इस तरह रख के राइट साइड में सेट करोगे तो आपके साथ स्क्रीनशॉट आ गया। मैं एक बार दोबारा दिखाता हूँ। ये मेरा मेन स्क्रीन है और इस स्क्रीन के ऊपर यहाँ से मैं पाम कर दूंगा, नहीं कि स्क्रीन को सेट कर दूंगा तो स्क्रीनशॉट आ गया है। अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, जैसे गूगल वाला है, इसको long screen long screenshot लेने के लिए मैं सिंपल यहाँ पर आ जाता हूँ और यहाँ पर, ठीक है ना, यहाँ पर सिंपल एक ऑप्शन आता है एरो की बटन, इसको दबाते ही लॉन्ग स्क्रीन आपके साथ आ जाता है, आपको देखने को मिल जाता है। चलो गैलरी ओपन करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए एक बार में कितना बड़ा स्क्रीन आपके सामने आया। देखो डेस्कटॉप पे हो या आपके ऐप ड्रॉअर के अंदर हो, ऐप को आप हाइड कर सकते हो। यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना है, टैप करके यहाँ सेटिंग्स आ जाएगा। तो इसके अंदर थोड़ा सा नीचे चलोगे, यहाँ पर आपका हाइड ऐप ऑप्शन आ रहा है। तो जो जो एप्लीकेशन आपको हाइड करना है तो ये सब एप्लीकेशन हाइड हो जाएंगे। क्लिक करो, ओके, ये एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा, डन कर दो, ठीक है ना। अब बाहर जाके देखोगे ए लेटर में कोई भी एप्लीकेशन नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी मैंने जितने सारे ऐप में ए में था सब हटा दिया। अगर इसको मैं वापस लाना चाहता हूँ सेम टू सेम वहीं पे जाना है, मुझे सेटिंग्स में जाना है और हाइड ऐप्स में जाना है, इसको यहाँ से मूव करना पड़ेगा।
डन। आप देख सकते हो ये सब एप्लीकेशन वापस आ गया। हाइड एप्लीकेशन में काफ़ी ठीक ठाक रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करो और sorry home setting, home settings के अंदर आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। एक ऑप्शन आता है ऐप आइकन ब्रिज। अगर आप इसको क्लिक करते हो तो आप एप्लीकेशन के आइकन के ऊपर नंबर लिखा आता है। अगर आपको खाली डॉट चाहिए एंड्रॉइड वर्जन में डॉट लिख सकते हो, अदरवाइज नंबरिंग कर सकते हो। ये काफ़ी सुंदर लगता है, आपको पता चल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे व्हाट्सअप कुछ फोर वन थ्री ये जो है ऑनरीड पड़ा हुआ है, जो कि अपलोड के अंदर भी आपको यहाँ पर देख सकते हो फेसबुक का ऑनरीड पड़ा हुआ है। तो इसी तरह कई सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पर दिखेंगे जिसके अंदर हमें कुछ कुछ मैसेज आया हुआ है जो कि मैंने रीड नहीं किया हूँ, वो सब यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो जो एप्लीकेशन आप सेट कर सकते हो। दोस्तों ये था कुछ ऑर्डिनरी फीचर्स जो कि सेवन ऑर्डिनरी फीचर्स यानी कि Samsung Galaxy Device का। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए। चैनल में पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल बटन पर दबाइए। मिलेंगे नेक्स्ट तब तक के लिए bye bye, take care and वन्दे मातरम।